जैसा कि दोस्तों आप सब जानते हैं कि जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो कहीं ना कहीं वो प्रीवियस ईयर से रिलेटेड होते हैं और उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आज हम इस वीडियो में कुछ लेटेस्ट एग्जाम के क्वेश्चंस कराएंगे जिन्हें आप एग्जाम अगर कोई देने जाएंगे तो उसमें आपको फ़ायदा जरूर मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों जीके जीएस के प्रश्नों को लेकर आए हुए हैं प्रीवियस ईयर के। ये प्रश्न हमारा रीजनिंग का है, तो ये भी आप देख लीजिए। लिखा हुआ है पक्षियों की वो न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जो नीचे वर्णित संरचना में उड़ सकते हैं, ये मानते हुए कि प्रत्येक पक्षी को सूचीबद्ध की गई सभी शर्तों को पूरा करने के लिए केवल एक बार गिना जाएगा। दो पक्षी एक पक्षी के आगे हैं, दो पक्षी एक पक्षी के पीछे हैं और एक पक्षी दो पक्षी के मध्य है। तो हमें बताना है कि पक्षियों की संख्या कितनी है। सिंपल क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों कैसे लगाएंगे। सबसे पहले आप देखिए दो पक्षी एक पक्षी के आगे हैं, इसका मतलब एक पक्षी हमने ये बना लिया और इसके आगे हमने दो पक्षी कर दिया। बात सही है। आगे लिखा हुआ है दो पक्षी एक पक्षी के पीछे हैं, तो हम ये भी कह सकते हैं लास्ट के दो पक्षी जो हैं एक पक्षी के पीछे भी हैं। आगे लिखा हुआ है और एक पक्षी जो है दो पक्षियों के मध्य है, यानी इनके मध्य में एक पक्षी और है, इनके भी मध्य में एक पक्षी और है। तो टोटल नंबर ऑफ पक्षियों की कितनी संख्या हो जाएगी, आप कहेंगे पाँच, जो कि इसका राइट आंसर यही वाला बताया गया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा गया, छुई मुई टच मी नॉट पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो दोस्तों याद रखिएगा इसको जो वैज्ञानिक नाम है मिमोसा पुडिका है। ये पेपर में पूछा गया है, हो सकता है आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो जाए तो इससे आपका गलत नहीं होगा। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, संयुक्त राज्य अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस का भाग था? तो इसमें दोस्तों जो सही आंसर बताया गया है अलास्का। याद रखिएगा अलास्का जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस का भाग था? ये अलास्का जो है पहले रूस का भाग था। अलास्का सा रूस, समझ गया ना, रूस का भाग था। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, भारत में श्वेत क्रांति मूलतः किस राज्य से शुरू हुई थी? श्वेत क्रांति यानी ये जो आपकी क्रांति शुरू हुई थी दोस्तों, ये आपकी कहाँ से शुरू हुई थी? गुजरात राज्य से शुरू हुई थी। इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा गुजरात हो जाएगा, ठीक है ना। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा गुजरात हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, यहाँ पर देखिए पूछा गया था किस सिख गुरु के निमंत्रण पर सूफी संत हजरत मियाँ मीर ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर की आधारशिला रखी थी? तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस सिख गुरु के निमंत्रण पर, तो यहाँ पर दोस्तों याद रखिएगा श्री गुरुजू गुरु अर्जुन देव, श्री गुरु अर्जुन देव जी, ठीक है ना। यहाँ पर श्री गुरु के बारे में पूछा गया था तो इन्हीं के निमंत्रण पर आधारशिला रखी गई। ऑप्शन नंबर इसका चौथा सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, the God of small things उपन्यास किसने लिखा है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये उपन्यास, तो इसके राइटर का नाम याद रखिएगा अरुंधति राय हैं, ठीक है ना। The God of small things के उपन्यास के राइटर का नाम क्या है? अरुंधति राय। नेक्स्ट प्रश्न है, भद्रा वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? ये दोस्तों याद रखिएगा, इसका राइट आंसर आपका कर्नाटक राज्य में है, भद्रा वन्य जीव अभयारण्य। ये दोस्तों रिसेंटली एग्जाम में आए हुए हैं, हो सकता है आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक तमिलनाडु में स्थित नहीं है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आपका होगा बेकल किला। बेकल किला जो है आपका स्मारक तमिलनाडु में स्थित नहीं है। बाकी आपके जितने भी दिए गए हैं मीनाक्षी और वल्लु वल्लुवर कोट्टम, पद्मनाभपुरम पैलेस, ये सब के सब आपके तमिलनाडु में स्थित हैं। दोस्तों एक और रीजनिंग का प्रश्न पूछा गया था जो कि बहुत ही सिंपल था। यहाँ पर पूछा गया था प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो देखिए आपको कैसे बताना था, ये थोड़ा सा लॉजिकल आपको सोचना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर आपको कैसे देखना है, पहले दोस्तों छः का भाग हम बारह में देंगे तो भागफल दो आएगा। इसके बाद इस वाली संख्या में गुणा कर देंगे तो ये नीचे वाली संख्या आपकी प्राप्त हो जाएगी। इसी प्रकार चार का भाग आठ में देंगे दो और दो गुणे सोलह करेंगे बत्तीस, ऐसे यहाँ पर चौबीस लाना है तो यहाँ पर आपका छः होना चाहिए। तो तीन दूनी छः, बारह गुणे दो चौबीस, यानी इसका राइट आंसर यहाँ पर छः आएगा, यानी ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा। सिंपल सवाल था। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, सन 1944 में भारत के बड़े उद्योगपतियों ने एकजुट होकर स्वतंत्रता मिलने के बाद देश में नियोजित अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए एक संयुक्त प्रस्ताव का मसौदा तैयार किया था। उस मसौदे को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा द बॉम्बे प्लान. ये भी प्रश्न आपका हाल ही में पूछा गया है। भारत का पहला संरक्षित वन कौन सा है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर आपका होगा सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। अगर हम कहें भारत का तो जो राष्ट्रीय उद्यान है जिम, ये तो भारत का पहला है, लेकिन भारत का पहला अगर संरक्षित वन की बात हो रही है, ठीक है ना, तो वन आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा, ठीक है ना। ये भी आपको याद रखना है, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है, बहुत लोग जिम कार्बेट लगा देते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, किसकी हिंसक घटना के कारण गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था? तो दोस्तों पाँच फरवरी 1922 चौरी चौरा कांड हुआ था, आपको पता है, इसी की वजह से। विशाल गिलहरी किस राज्य की राजकीय पशु है? ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विशाल गिलहरी किस राज्य की राजकीय पशु है? दोस्तों ये महाराष्ट्र की है, याद रखिएगा, महाराष्ट्र की है विशाल गिलहरी। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? यहाँ पर प्रतिभा पाटिल थी, ठीक है ना। Right answer option number D इसका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से कौन भारत के एक राज्य के मुख्यमंत्री के होने के साथ साथ सुप्रतिष्ठित आयोग के अध्यक्ष भी थे? ये थोड़ा सा क्वेश्चन डीपली है, तो याद रखिएगा दोस्तों बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। ये सब हाल ही में पूछे गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, वे भारत वे ने भारती ने और यूरोपीय शैलियों को एकीकृत करके मुंबई में ताजमहल पैलेस होटल का निर्माण कराया था? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, जमशेद जी टाटा ने भारतीय और यूरोपीय शैलियों को एकीकृत करके मुंबई में ताजमहल पैलेस होटल का निर्माण कराया था। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था, ये बहुत ही सिंपल प्रश्न है। ऐसे प्रश्नों को दोस्तों बाई ऑप्शन से लगाए जाते हैं, ठीक है ना, बाई ऑप्शन से लगाए जाते हैं। दो अंकी संख्या के अंकों को योग नौ है, यदि अंकों को क्रम को पलट दिया जाए तो नई संख्या में नौ जोड़ दिया जाता है, तो नई संख्या मूल संख्या के तीन गुना के बराबर हो जाती है। संख्या ज्ञात करिए। जब भी दोस्तों इस टाइप के सवाल हों उलट देते हैं, हमेशा याद रखिएगा ऑप्शन से ही लगाइए। अंकों का योग ऑप्शन में देखिए सभी में नौ हो रहा है। अब चलो इसी को अगर देख लेते हैं, सत्ताईस का उल्टा करेंगे तो बहत्तर आएगा, फिर बोला इसमें नौ जोड़ देते हैं, आप नौ जोड़ दीजिए तो आपका आ जाएगा इक्यासी। क्या इसका ये तीन गुना है? बिल्कुल तीन गुना है और किसी में आएगा ही नहीं। तो इस तरीके से ऑप्शन से आप तेज़ी से चेक कर लिया करिए, आपका आंसर निकल आएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली से होकर प्रभावित होने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? तो दोस्तों याद रखिएगा दमन गंगा है, ठीक है ना। कौन सी नदी है? दमन गंगा नदी है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, भारतीय, यहाँ पर ये प्रश्न हो चुका है, फिर से रिपीट हो गया है, यहाँ पर ये भी हो चुका है, रिपीट हो रहा है ये भी, ठीक है ना, ये भी हो गया है, दमन गंगा वाला भी हो गया है। और यहाँ पर, यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, भारत में पाषाणकालीन शिला चित्रकारी कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा भीम बेटका, भीम बेटका। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, भारत से मयूर सिंहासन कौन लेकर गया था? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा Nadir Shah. Very very most important है, भारत से मयूर सिंहासन कौन लेकर गया था? नादिर शाह इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कंदरिया महादेव मंदिर किस मंदिर समूह से संबंधित है? तो दोस्तों याद रखिएगा खजुराहो मंदिर, खजुराहो मंदिर, ठीक है ना। इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। नेक्स्ट प्रश्न है, उन्नीस सौ मई 2019 में उड़ीसा की एक प्रचंड चक्रवात आया था जिसे फैनी यानी फोनी नाम दिया गया था, इसका क्या अर्थ है? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा सर्प हो जाएगा, सर्प। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से कौन सा ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल है? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा मान सरोवर झील। ये सब दोस्तों अभी हाल ही में पूछे गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत सरकार की निम्नलिखित में से किस योजना के अंतर्गत वृद्धजनों, विधवाओं और दिव्यांगों को सामाजिक पेंशन के रूप में वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम। ये भी याद रखिएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, <clears throat> यदि किसी व्यक्ति को दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं तो उसे कौन सा दृष्टि दोष है और इसे कैसे सही किया जा सकता है? तो दोस्तों यहाँ पर दोनों चीज़ें पूछ लिया गया है। याद रखिएगा, जब भी किसी व्यक्ति को दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं तो उसमें कौन सा दोष होता है? वो आपका होगा निकट दृष्टि दोष। कौन सा होगा? निकट दृष्टि दोष होगा। और निकट दृष्टि दोष के लिए आप अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, ये भी कई बार पूछा गया है। उत्तल लेंस, ठीक है ना, उत्तल लेंस के लिए दूर दृष्टि दोष अगर है तो उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है इसमें, यहाँ पर लिखा हुआ है, विख्यात नृत्य गुरु राजकुमार सिंह जीत सिंह किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा मणिपुरी। मणिपुरी, ये भी देख लीजिए, आपको इसमें बहुत सारे प्रश्न ऐसे होंगे जो आपको आते होंगे और बहुत सारे ऐसे होंगे जो आपको नहीं आते होंगे। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1919 में हुई थी। ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। जिन पौधों में संवहन तंत्र नहीं होता है उन्हें किस तौर पर जाना जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा, ठीक है ना, ये इसका ऑप्शन ब्रायोफाइटा बताया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2019 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों इसका यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था, तो यूनाइटेड किंगडम वाला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय अज्ञात बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय अज्ञात बाल दिवस जो है आपका 25 मार्च को मनाया जाता है। अगर हम कहते हैं कि राष्ट्रीय बाल दिवस कब मनाया जाता है, 14 नवंबर को मनाया जाता है। ये हमारा राष्ट्रीय बाल दिवस होता है जो भारत में मनाया जाता है, राष्ट्रीय बाल दिवस। और दोस्तों एक और याद रखिएगा, एक होता है अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस। अंतर्राष्ट्रीय जो बाल दिवस है इसके छः दिन बाद यानी 20 नवंबर को मनाया जाता है। 20 नवंबर को कौन सा मनाया जाता है? ये आपका अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस होता है। याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस, ठीक है ना। तो इसमें आपके तीन प्रश्न कवर हो जाएंगे। अज्ञात बाल दिवस 25 मार्च, अज्ञात बाल दिवस और यहाँ पर 14 नवंबर को राष्ट्रीय बाल दिवस, 20 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस। अज्ञात बाल दिवस क्या है? जब बच्चा पेट में होता है, भ्रूण में ही उसकी हत्या कर दी जाए तो उसको हम अज्ञात बाल दिवस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा साइमन कमीशन का सदस्य नहीं था? इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा जेम्स आ स्कॉट, जेम्स आ स्कॉट हो जाएगा, बाकी सभी के सभी हमारे थे। नेक्स्ट प्रश्न है, जनवरी 2019 में किस संगठन ने रेडियोधर्मी पदार्थ के किसी हमले की स्थिति में तुरंत वाहन राहत प्रदान करने हेतु मोबाइल फैसिलिटी विकसित की? तो दोस्तों ये थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन मान सकते हैं, ये आपका डीआरडीओ हो जाएगा। तो इस तरीके दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट जो प्रश्न अभी हाल ही में पेपर में पूछे गए थे उनको हमने आपको कराया है। आप ईमानदारी से कमेंट करके बताइएगा इतने प्रश्नों में से आपको कितने आए हैं और कितने नहीं आए। और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को एक बार जरूर सब लोग लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।